नमस्कार दोस्तों, उनतीस मार्च का दिन है, संडे का दिन है। कैसे हैं आप लोग? पूछना तो बनता है, क्योंकि देखिए बाज़ार में तो जो भी हलचल हो रही है, साथ में हमारे ज़िंदगी के साथ में भी एक बड़ी हलचल, बड़ी प्रॉब्लम, बड़ा डर सभी लोगों के साथ बना हुआ है। तो डेफिनेटली पूरे वर्ल्ड में ये प्रॉब्लम चल रही है, हमारे इंडिया में तो फिर भी बहुत कंट्रोल में है, चाहे जैसे भी हो, ठीक है। तो इसी बीच में एक स्टॉक ने एक अच्छा खासा न्यूज इस स्टॉक पे निकल के आया है, जो इस न्यूज़ से ये स्टॉक हो सकता है आपको नज़र आए कल एक अच्छा खासा मोमेंट दिखाने के लिए। क्योंकि देखिए इस स्टॉक में चार्ट से कुछ समझ में आता है। देखिए इस स्टॉक ने सोलह सौ, सोलह हज़ार दो सौ रुपये का हाई बनाया था और जब मार्केट पूरी तरीके से क्रैश कर रही थी तब ये स्टॉक अपने 200 दिनों के मूविंग एवरेज से थोड़ी सी नीचे गया था और उसके बाद इसने शानदार रिकवरी भी कर ली है। अभी ये स्टॉक जहाँ पे खड़ा वहाँ से अपने हाई से मात्र 16 से 17 परसेंट ही डाउनफॉल है, जब जब जबकि इंडेक्सेस 40-40 परसेंट तक करेक्ट हो चुके हैं। तो अपने आप में एक दिग्गज stock, multinational company, multinational pharmaceutical company. और देखिए अब भी अगर किसी से पूछा जाए और इससे एक महीने, दो महीने या फिर एक साल पहले अगर कोई पूछता था कि अभी क्या चल रहा, तो सबों के आंसर्स आते थे फॉग चल रहा। बट अभी अगर किसी से पूछा जाए तो डेफिनेटली यही बात कहेगा कि क्या चल रहा है ना, कोरोना चल रहा है, कोरोना वायरस चल रहा है। और अगर उससे रिलेटेड कोई न्यूज़ स्टॉक मार्केट की किसी स्टॉक के लिए आती है तो वो स्टॉक डेफिनेटली देखने को बनता है। और कल इस स्टॉक में एक अच्छी खासी आपको मोमेंटम देखने को मिलेगी। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस स्टॉक पे यहाँ से पैसा लगाएँ, बैठ जाएँ, बिल्कुल भी नहीं। आप सावधानी को देख के चलिए, क्योंकि मार्केट काफ़ी एक क्रिटिकल सिचुएशन पे खड़ा है। मार्केट यहाँ से नीचे भी जा सकता है, ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम है, जो कि आपको भी समझ में आता है कि इकोनॉमी का स्लो डाउन, क्राइसिस और रिसेशन की बातें की कही जा रही हैं कुछ संस्थानों के द्वारा। तो ये रिसेशंस क्या है? रिसेशंस अगर होता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है स्टॉक मार्केट के लिए, और इसीलिए कहता है stock market is very risky और रिवार्ड भी वैसा ही है। तो आप अगर लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो आपको बिल्कुल भी इस रिसेशन से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि 2008 का एग्जाम्पल बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। उस समय फाइनेंशियल क्राइसिस आया था और एक तरीके से स्टॉक मार्केट को इतने नीचे नीचे ले गया था कि कभी किसी ने नहीं सोचा था कि स्टॉक मार्केट फिर से खड़ा होगा। तो कुछ उसी तरह की बातें अभी भी बनी हुई हैं, बट अभी जो मैं बात कर रहा हूँ उस स्टॉक के लिए, तो वो स्टॉक ने क्या किया, इस स्टॉक का फंडामेंटल्स और नाम मैं आपके सामने रखूँगा। देखिए स्टॉक का नाम है अबाउट इंडिया। आप फंडामेंटल्स ज़रूर देख के जाएं, वीडियो में फंडामेंटल्स ज़रूर देख के जाएं। मैं फिर से रिपीट करता हूं, ऐसे स्टॉक बहुत कम मिलते हैं देखने के लिए, और शायद आपके दिमाग में ये भी नहीं पता होगा कि अबाउट इंडिया लिमिटेड एक मल्टीनेशनल कंपनी, फार्मास्यूटिकल कंपनी जो इंडियन स्टॉक एक्सचेंजेस पे लिस्टेड है, ठीक है। ये यूएस बेस्ड कंपनी इंडिया में भी अपनी प्रोडक्ट्स को बनाती है थर्ड पार्टी के तौर पे। आप देख पा रहे हैं Abbott India is one of the leading multinational pharmaceutical company in India and operates with an own manufacturing facilities in Goa and various independent contract third party manufacturing based across the country, ठीक है। तो काफ़ी बड़ी कंपनी है और बड़ा होने का कारण भी है। देखिए तीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी और साथ ही प्रमोटर्स की पचहत्तर परसेंट की होल्डिंग, गिरवी बिल्कुल भी नहीं और डेट फ्री कंपनी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री, ऑलमोस्ट क्या debt free zero point zero two percentage को कोई वैल्यू ही नहीं होता। तो इसी हिसाब से ये स्टॉक आप ज़रूर देखिए। और साथ ही अभी जो अपडेट है वो अपडेट मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, आप बने रहें हमारे चैनल पे हमेशा के लिए, सिर्फ इसी वीडियो के लिए नहीं, इसी अपडेट के लिए नहीं। देखिए ये जो सोर्स है वो ब्लूमबर्ग का वेबसाइट है और काफ़ी रिपोर्टेड। आप देख पा रहे हैं Abbott launches five minutes virus test for use almost anywhere. आप कहीं पे भी, कहीं किसी जगह पे भी इस किट को यूज करके, जैसे प्रेगनेंसी टेस्ट टेस्टिंग किट आती है उसी तरह से ये किट आपको मिल जाएगा। एग्जैक्टली अभी पता नहीं कैसा हुआ किट का कंडीशन, बट इन्होंने ये चीज़ कहा है और यूएस के एफडीए से, यूएस एफडीए से आप इनकी मंजूरी भी मिल चुकी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फाइव मिनट्स में ये टेस्ट आपको बता देगा कि क्या आप कोरोना पॉजिटिव है या कोरोना नेगेटिव है। Fifty thousand testing kits available कराएगी एक अप्रैल से, ये चीज़ कही गई है। देखिए the medical device maker plans to supply fifty thousand test a day start from April, ठीक है। अप्रैल से ये बात हो जाएगी और इनको US food and drugs administrator से ये चीज़ मिल चुकी है, अथॉरिटी के तरफ से इन्हें मंजूरी भी मिल चुकी है। देखिए Abbott has received emergency use authorizations for from the US food and drug administrations, ठीक है। ये बहुत बड़ी uh, संस्था है यूएस की और इन्होंने इस चीज़ के लिए इमरजेंसी के तौर पे इन्हें कहा है for use by authorised laboratories and patients care settings, the company said on Friday. काफ़ी बड़ी न्यूज़ है दोस्तों, देखिए न्यूज़ को कवर नहीं करूँगा, बहुत बड़ा इसमें आर्टिकल छपा हुआ है तो मैं कोरोना वायरस पे नहीं जा रहा हूँ। ये स्टॉक लिस्टेड है और इस स्टॉक से लिस्टेड एक अपडेट थी जो मैंने सोचा आप तक पहुँचाऊँ। मैं ये न्यूज़ कल भी कवर कर लिया था, बट मैंने सोचा कि परसों स्टॉक मार्केट खुलेगा और इसका इम्पैक्ट आपको मंडे को ही देखने के मिलेगा स्टॉक में। तो ऐसी कोई भी बात नहीं है कि मैं बाद में वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि आज शाम को आपके दिमाग में ये स्टॉक जाए मंडे को, कल सुबह इस स्टॉक को ज़रूर अपने वॉच लिस्ट में लगाएँ। इसी मकसद से मैं इसे आ, आ, अभी तक वीडियो पे कंपोज नहीं किया था। तो चलिए इस वीडियो पे इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर एक बार लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और एक चीज़ और कहूँगा, हमारे चैनल पे विज़िट करने के लिए, अपना बहुमूल्य समय हमारे चैनल को देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.